कि भाजपा के तीन जमाई, ईडी, IT, CBI, क्या मिला? कुछ भी नहीं। नतीजा क्या निकला? जीरो बट्टा सन्नाटा।
नमस्कार, मेरा नाम उत्कर्ष है, आप live cities देख रहे हैं। आज सुबह आठ बजे से ही बिहार के उद्योग मंत्री समीर महासेठ के परिवार के कई ठिकानों पर छापेमारी चल रही है, जिसको लेकर अब जनता दल यूनाइटेड के प्रवक्ता हैं Abhishek Jha, उन्होंने टिप्पणी किया है और उन्होंने साफ कह दिया है कि जिस तरीके से केंद्रीय जांच एजेंसी का गलत इस्तेमाल BJP कर रही है, बिहार और देश की तमाम जनता जान गई है कि BJP के जो तीन बड़े एजेंट हैं, यानी कि सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स की बात कर रहे हैं, उसको लेकर उन्होंने साफ कहा है कि पहले भी उन्होंने छापेमारी कर चुके हैं कई जगहों पर, राजद के कई मंत्री उस समय रह चुके हैं, विधायक रहे हैं, एमएलसी उनके यहाँ भी छापेमारी हुई है। खुद तत्कालीन नेता प्रतिपक्ष यानी कि तेजस्वी यादव की बात की जा रही है, वहाँ उनके यहाँ भी छापेमारी हुई, लेकिन कुछ नहीं मिला। इस तरीके से विपक्षी को डराने की कोशिश कर रहे हैं, क्या कुछ कह रहे हैं Abhishek Jha, पहले आप सुने।
इससे पहले भी जांच एजेंसियां बिहार में आई थी, क्या मिला? कुछ भी नहीं। नतीजा क्या निकला? जीरो बट्टा सन्नाटा। फिर से रेड हो रही है। देश की जनता समझती है कि भाजपा के तीन जमाई, ईडी, IT, CBI, किस तरह से भाजपा के इशारे पर लगातार एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है सिर्फ विपक्ष के नेताओं को डीमोरलाइज करने के लिए। ये सोचते हैं कि विपक्ष के नेता पीछे हट जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा। ऐसा क्या है कि सिर्फ विपक्ष के नेताओं के यहां ही रेड पड़ती है और भारतीय जनता पार्टी के सभी नेता पाक साफ है। इन लोगों ने राजनीति की एक अलग संस्कृति शुरू की है। जनता आने वाले समय में इन्हें सबक सिखाएगी।
तो आपने साफ सुना किस तरीके से उनका साफ कहना है कि विपक्षी को डराने की कोशिश की जा रही है। और बिहार में देखिए जब उपचुनाव हो रहा है तब इस तरीके की छापेमारी चल रही है और उद्योग मंत्री के रिश्तेदारों के यहाँ छापेमारी चल रही है, करीब पाँच जगहों पर जो है वो छापेमारी चल रही है, जिसको लेकर साफ अब जनता दल यूनाइटेड कह रही है कि केंद्र सरकार अपनी जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। जिस तरीके से सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स के द्वारा छापेमारी की जा रही है विभिन्न जगहों पर, उसको लेकर उनका साफ कहना है कि यह गलत है, जानबूझकर विपक्ष के तमाम लोगों के यहाँ छापेमारी हो रही है, कोई भी BJP के ऐसे नेता नहीं है जिनके यहाँ छापेमारी हो रही है। इतना ही नहीं, उन्होंने साफ कहा है कि जो केंद्र जांच एजेंसी है वो BJP के पाले में, यानी कि BJP की ही बी टीम है, और जो सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स का वो जिक्र कह रहे हैं और उसमें साफ कह रहे हैं कि ये लोग केवल विपक्षियों के यहाँ जाते हैं। इससे पहले भी कई जगहों पर छापेमारी कर चुके हैं। तेजस्वी यादव की बात हो रही है, राजद से एमएलसी हैं सुनील कुमार, उनके यहाँ छापेमारी हुई है, तमाम जगहों पर छापेमारी हुई है, जिसको लेकर उनका साफ कहना है बिहार में जांच एजेंसियां जो हैं आकर तमाम नेताओं को तंग कर रही हैं। जो विपक्षी नेता हैं उनके यहाँ जानबूझकर छापेमारी जो है वो BJP और केंद्र सरकार के द्वारा किया जा रहा है ताकि उन्हें डराया जाए, लेकिन वो जान ले कि बिहार में ऐसा कुछ नहीं होने वाला। इससे पहले भी आपने कई बार छापेमारी कराई है लेकिन उससे कुछ नहीं हुआ और आज भी छापेमारी हो रही है, उससे भी कुछ नहीं होने वाला। जो जो BJP की बी टीम है यानी कि सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स की बात हो रही है, तो उन लोगों को बिहार भेजने से कुछ नहीं होने वाला है। फिलहाल खबर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।